देश के शेयर बाजारों में आज गिरावट का रुख रहा सेंसेक्स में लगभग 24 अंकों की गिरावट जबकि निफ्टी में लगभग 23 अंकों की गिरावट तर्ज की गई मैटेलोर आईटी से जुड़ी कंपनिया ज़ादा दबाव में रही बंबई स्टॉक एक्स्चेंज यानि BSE का 30 शेयरों पर आधारेच सम्रीदी सुचकांक सेंसेक्स सुभा 28 अंकों की तेजी के साथ 36,753 पर खुला और 33 अंकों या 0.15 फीसेदी गिरावट के साथ 36,671 पर बंद हुआ दिनभर के कारोबार में सैनसेक्स 36,753 के उपरी और 36,592 के निचले स्तरकोच हुआ BSE के मिड कैंप और स्मॉल कैंप सुचकांकों में गिरावट भी रही BSE का मिड कैप सुचकांक 11 अंकों की गिरावट के साथ 14,804 पर और Small Cap सूचकांग 11 अंकों की गिरावट के साथ 14,539 पर बंद हुआ National Stock Exchange यानी NSE का 50 शेरों पराधारित सम्वेदी सूचकांग निफ्टी 19 अंकों की गिरावट के साथ 11,038 पर खुला और 22 अंकों या 0.21 फीजिदी के साथ 11,035 पर बंद हुआ दिनभर के कारोबार में निफ्टी ने 11,049 के उपरी और 11,008 के निचले रस्तर को छुआ VSE के 19 में से 8 सेक्टरों में तेजी रही यूटिलिटीज, बिजली, उप्रोगता टिकाव वस्तुएं, तेज खपत, उप्रोगता वस्तुएं और दूर संचार में सरवाधिक तेजी रही डिबिलाइव के रिपोर्ट